हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार, jyotish gyan में दर्शकों को आपका हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए आज हम बात करते हैं राहु के बारे में। 7 march को, जैसे कि आपको मालूम भी होगा कि 7 march 2019 को राहु राशि परिवर्तन कर रहे हैं और राहु का ये राशि परिवर्तन किस प्रकार के प्रभाव को जन्म देगा, ये सारी चर्चाएं हम आज बहुत कम से शब्दों में आपके संग करेंगे और इसको बहुत सारी चीज़ें इसके ऊपर हम आपको बताएंगे, लेकिन इस कार्यक्रम को कृपया आप ध्यान से सुनें। बहुत लोगों की आपकी रिक्वेस्ट थी कि शर्मा जी राहु के ऊपर बताएं जो 7 march को अपनी चाल को बदल रहे हैं, इसका किस लगन के ऊपर, राशि के ऊपर किस प्रकार का प्रभाव पड़ने वाला है और प्राकृतिक घटनाओं में या प्राकृतिक रूप में किस प्रकार से ये अपने रोल को अदा करेगा। आप देखो मेरे दर्शकों, सबसे पहले मैं अपने सभी दर्शकों को ये बात बता देना चाहता हूँ कि आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। कितनी भी विषम परिस्थितियाँ क्यों ना आ जाएं, हर परिस्थिति का इलाज मनुष्य कर सकता है। यानी कि अगर समस्याएं भी हैं तो समाधान भी हैं, दोनों ही बातें हमारे साथ चलती हैं। और भगवान ने और हमारे ऋषियों ने नाना भांति के ऐसे उपदेश दिए हैं। भगवान श्री कृष्ण ने देखो गीता में किस प्रकार से जीवन के मर्म को समझाया है, कर्म के मर्म को समझाया है। तो हमें घबराने की आवश्यकता नहीं है। आइए अब हम कम टू द पॉइंट पे आते हैं। 18 वर्ष के बाद, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, 18 साल के बाद राहु अपनी उच्च राशि में प्रवेश कर रहे हैं 7 march को। हो सकता है ये कार्यक्रम मेरा आप 7 march के बाद भी सुने, तो ये मान लें 18 साल के बाद राहु उच्च राशि में प्रवेश कर रहे हैं, यानी कि मिथुन राशि के राहु उच्च के माने जाते हैं। हालांकि कुछ विद्वान वृषभ के राहु को भी उच्च का मानते हैं, अपना अपना मतांतर है, लेकिन अमूमन मिथुन राशि में ही जब राहु आते हैं या मिथुन राशि के हिसाब से ये कह लें कि राहु उच्च के माने जाते हैं। अधिकतर धारणा ऐसी ही है और ज्योतिष के कुछ सूत्र भी ऐसे कहते हैं। 18 वर्षों के बाद 7 march को राहु मिथुन राशि में प्रवेश कर रहे हैं प्रातःकाल, यानी कि उच्च राशि में आ रहे हैं। अब किस प्रकार से किस जातक के ऊपर इस संयोग का फर्क पड़ेगा, ये सारे संसार के लिए एक सी घटनाएं तो नहीं हो सकती, लेकिन अगर हम यहाँ लगन को पकड़ करके चलें तो दर्शकों मैं यहाँ आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा कि किस लगन के जातक पर किस प्रकार का प्रभाव राहु डालेंगे इन इस सफ़र में। और एक चीज़ और ध्यान रखें कि राहु जब किसी राशि के ऊपर आते हैं तो 18 महीनों के लिए आते हैं। हमारे नवग्रह होते हैं, नवग्रहों में दो ग्रह हमारे राहु और केतु छाया ग्रह माने जाते हैं। और हालांकि राहु को एक सर्प की उपमा भी दी गई है, एक विषैलेपन की भी उपमा दी गई है। राहु जब अपनी पर आते हैं तो वास्तव में ये व्यक्ति को जीवन के व्यक्ति के जीवन को मोतियों से भर देते हैं। राजा को रंग बनाने की ये हिम्मत रखते हैं और रंक को राजा बनाने की और राजा को रंक बनाने की, दोनों ही चीज़ें इनके हाथ में होती हैं। यानी कि इनका गणित इस प्रकार का होता है, अगर आप शुभ स्थिति में राहु के आते हैं तो कहीं ना कहीं आपके जीवन को चार चांद लग जाते हैं, और अशुभता में यदि आपकी राहु के बीच में आ जाते हैं तो आपकी ज़िंदगी नीरस बन जाती है। सूर्य में ग्रहण लगाने की क्षमता राहु की है, चंद्रमा में ग्रहण लगाने की क्षमता राहु की है, चेहरों को कुरूप करने की क्षमता राहु की है, शेयर मार्केट में उछाल लाने की क्षमता राहु की है, व्यापार, सट्टा, इस प्रकार की बहुत सारी चीज़ों को राहु अजीब से अजीब घटनाओं में अंजाम दे देते हैं। तो कहने का मतलब, हाँ, कुछ हद तक इस स्थिति को समझने की बात है। तो दर्शकों, 7 march की प्रातः काल से 2019 से राहु एक बहुत बड़े परिवर्तन में आ रहे हैं और ये किसको क्या-क्या देके जाएंगे ये एक सोचने का विषय है। लेकिन बहुत लोगों ने मुझे कहा शर्मा जी हमारे लिए अशुभ हैं, जैसे कि किसी के पंचम भाव में मिथुन राशि बन रही है, किसी के सिक्स्थ हाउस में मिथुन राशि, मिथुन राशि बन रही है, किसी के भाग्य स्थान में मिथुन राशि बन रही है, किसी के लाभ स्थान में मिथुन राशि का जमावड़ा है, किसी के लगन में ही मिथुन राशि विराजमान है, उसका किसी का लगन में मिथुन राशि का है और यानी कि मिथुन राशि लगन में मिथुन राशि का है और उसकी राशि भी मिथुन बन रही है। तो हर व्यक्ति की एक सी जन्म पत्रिका नहीं होती, सबके अलग-अलग होते हैं। लेकिन मैं आपसे इतना ज़रूर एक वादा करता हूँ कि आज तो मैं मेरे पास इस प्रकार का भी समय नहीं है कि मैं आपको इसके बहुत सारे उपाय दे सकूं। इतना आपसे मेरा वादा है कि राहु के इस योग को देख करके घबराने की आवश्यकता नहीं है। इतने शानदार शानदार उपाय हमारे ऋषियों ने हमें बताए हैं, आपको डर, डरने नहीं दूंगा, आपको ऐसे मैं गिरने नहीं दूंगा, आप घबराइएगा मत। बस मुझे 2 4 5 दिन का समय दीजिएगा और मैं प्रयास करूंगा कि 7 march के आसपास से आपको राहु का प्रभाव हर लगन में क्या बनता है ये मैं आपको बताऊंगा, और साथ में ये चीज़ भी मैं आपको बताऊंगा कि हमें क्या-क्या विशेष सावधानियां रखनी हैं, हमें क्या-क्या विशेष उपाय करने हैं जिससे राहु प्रसन्न रहें और हम अपने जीवन को सफल बना सकें। देखा जाए 18 महीने का सफ़र कम नहीं होता। होने को जब कुछ बिगड़ना होता है एक सेकंड ही बहुत होता, एक मिनट ही बहुत होता, और सर पर ताज आने के लिए भी कई बार लंबा क्यू में लगना पड़ता है, यानी कि विशेष प्रकार की चाह में कई बार पूरा जीवन चला जाता है और कई बार अच्छा खासा जीवन जरा सी चीज़ पर नष्ट हो जाता है। तो हमें यहाँ सावधानी की तो आवश्यकता है, लेकिन कुछ विशेष उपाय करने की भी आवश्यकता अवश्य पड़ेगी। मेष लगन से लेकर के मीन लगन के जातकों पर राहु क्या प्रभाव डालेंगे 18 महीने के लिए। और एक चीज़ मैंने आपसे और कही है कि 18 वर्ष के बाद राहु अपनी शुभ राशि में, अपनी उच्च राशि में आ रहे हैं। ये भी आप मान लीजिएगा कि दोनों ही बातें हैं, प्लस बात भी है कि 18 वर्ष के बाद राहु अपनी उच्च राशि में, मिथुन राशि में प्रवेश कर रहे हैं और 18 महीने के लिए कर रहे हैं। ये तो बात हो गई कि 18 महीने के लिए राशु, राहु जो है प्रवेश करते हैं एक राशि में, लेकिन 18 वर्ष बाद शुभ राशि में प्रवेश कर रहे हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है। और इसके लिए YouTube पर मेष लगन से लेकर के मीन लगन तक का ब्यौरा, बस आप 2-4 दिन का ज़रा पेशेंस रखें, मैं आपको पूरा का पूरा समझाऊंगा। कॉपी पेन जिस वक्त आप YouTube पर हमारा कार्यक्रम देखें, कॉपी पेन अपने साथ रखना और सारी चीज़ें आप नोट डाउन कर, करते चले जाना। साथ में हम किस प्रकार से अपनी जन्म पत्रिका के हिसाब से अपने ग्रहों को बलवान बनाएं, ये इफेक्ट भी आपके राहु कमज़ोर और प्लस करते हैं। क्योंकि कई बार जैसे बाय the way आपने देखा होगा पहले करक के राहु थे, वक्र गति से चलने वाले ये राहु होते हैं और साथ में तीन दृष्टियों पर इनका काबू होता है। यानी कि राहु जहाँ बैठते हैं वहाँ से पंचम दृष्टि को देखते हैं, सप्तम दृष्टि को देखते हैं और वहीं से नवम दृष्टि को देखते हैं। अगर ये दृष्टियाँ वहाँ पर ग्रहों का इनका योग सही हो, मित्रवत ग्रह हो तो शुभ फल देंगे, और मित्रवत ग्रह ना हो तो अशुभता में भी जीवन को परिवर्तित करते देर नहीं लगती है ना। और चलते चलते बस आपसे यही कहूँगा कि थोड़ा सा विचार विचारणीय सब्जेक्ट है और लेकिन घबराने वाला सब्जेक्ट नहीं है। तो मेरे सभी प्रिय दर्शक, इस बात से बेनिश्चिंत रहें कि हमें डरना नहीं है और हमें कुछ विशेष उपाय करने हैं। बस मुझे थोड़ा सा चार पाँच दिन का समय दें, अभी थोड़े से कुछ काम है, क्योंकि शिवरात्रि पर भी बहुत सारी चीज़ें आपको मुझे बतानी है। तो मैं मैं चाहता हूँ पहले हम महाकाल से आशीर्वाद ले लें। चार मार्च की शिवरात्रि है, उस पर कुछ विशेष बातें कर ली जाएं और उसके बाद में तुरंत आपको जैसे ही सात तारीख से पहले या आसपास बहुत सारी चीज़ें मैं पूरे लगन के बारे में इसके ब्यौरा आपको देने वाला हूँ। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। नमस्कार।
भगवान से जुड़ो और भगवान को से जुड़ने का जरिया आपने बताया, बहुत अच्छा लगा, बहुत धन्यवाद। और सनातन धर्म को जिंदा रखने के लिए आप जो प्रयास कर रहे हैं बहुत सराहनीय है। हम लोग को मौका मिला है, हम लोग भाग्यशाली हैं जो आपके करीब आने का हम लोग को मौका मिला है।
28 फरवरी पटना, 14 मार्च मुंबई, 27 मार्च लुधियाना, 4 अप्रैल लखनऊ, 17 अप्रैल पटना, 26 अप्रैल जयपुर।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं। अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें। संपर्क सूत्र nine two six eight three one nine seven four three, eight one three zero nine four eight seven zero three और nine five eight double two four eight zero two nine.
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।